नमस्कर दोस्तो भारत में एसी कई एतिहासिक इमारते मोजूद है जिनके राज भी बेहद अनोखे हैं राजिस्थान में खासकर एसी कई एतिहासिक इमारते मोजूद है जो कि सेकडो वर्ष पुरानी है और कुस्तो कई हजारों साल पुरानी है यही इमारते भारत की शान कहलाती है और विरासत में भी आती है ऐसे में आज हम आपको एक ऐसी ही इमारत के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे बने तो 221 साल हो चुके हैं लेकिन आज भी ये इमारत अपनी भव्विता के साथ खड़ी है और लोगों को अपनी और आकरशित करती है बता दे की भारत की इस एतिहासिक इमारत का नाम है जल महल जो की जैपूर में इस्थित है असल में ये एक खुबसूरत महल है जैपूर आमेर रास्ते पर मानसागर जहिल के बीचो बीच इस्थित इस खुबसूरत महल का निर्माण सवाही जैसी ही ने 1799 इस्वी में करवाया था हाला कि इस महल से पेले जैसी ही ने जैपूर की जैलापूरती हेतु गर्बाती नदी पर बांध बनवा कर मानसागर जहिल का निर्माण करवाया था अरावाली पहाड़ियों के गर्ब में इस्थित ये महल जहिल के बीचो बीच होने के कारण इसे आई बॉल भी कहा जाता है महीं इसे रोमांटिक महल के नाम से भी जाना जाता है इस महल को राजा अपनी रानी के साथ खास समय बिताने के लिए उप्योग करते थे साथ ही राजसी उत्सव पर भी महल का उप्योग किया जाता था बता दे इस पांच मंजिला जल महल की सबसे खास और अनुखी बात ये है कि इसका सिर्फ एक ही मंजिल पानी के उपर नजर आता है लेकिन बाकी के चार मंजिला पानी के नीचे है यही कारण ही कि इस महल में कभी भी गर्मी नहीं लगती वहीं इस खुबसूरत महल से पहाड और जिल का नजरा देखने लाइक होता है खासकर कि चांदनी रात में तो जिल के पानी में बसा ये महल बेहदी खुबसूरत नजर आता है जेल महल की पाँचों मनजिला हॉल नुमा बनाई गई है जिसके आगे की तरफ चारो और बालकनी बनाई गई है जहां खड़े होकर हवा के जोकों का लुफ्त उठाया जा सके इसके चारो और बने 20 खंबे राजा जैसी के शाही परिवार के प्रभुत्व को दर्शाते हैं जेल महल के प्रते कोने में की गई नकाशी उस समय के राजाओं के कला प्रेम को बखुबी बया करती है बता दिकी जेल महल अब पक्षी अब्यारन के रूप में भी विक्सित हो रहा है यहां की नर्शरी में एक लाग से ज़्यादा फ्रक्ष लगाए गए हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेर करना ना पुले साथी हमारे चेनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि देश और दुनिया की तमाम अनुखी खबरे हम आपके लिए लाते रहें